मथुरा के मंडी चौराहे पर गलियों में खुली रहती हैं सुबह 3 बजे से दुकानें। प्रशासन के आते ही बंद कर लेते हैं घरों के गेट। महेंद्र नगर कॉलोनी में जैसे लॉकडाउन है ही नहीं, जिधर देखो भीड़, वह भी ऐसे जैसे यहाँ पर लॉकडाउन है ही नहीं। मथुरा लॉकडाउन के कारण समस्त बाजार को बंद करने के बाद भी नहीं मान रहे दुकानदार, चोरी छुपे खोल लेते हैं दुकानें। मंडी चौराहे पर तो यह हाल है कि घरों पर गोदाम बना रखे हैं। सुबह 7 बजे से और 11 बजे तक लगी रहती है भीड़ घरों पर। आप जो अपनी स्क्रीन पर वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो महेंद्र नगर मंडी चौराहे के उसी से लगी हुई है और गलियां भी हैं जिनके ये वीडियो हैं। आप साक्षात देख सकते हैं कि किस तरह से दुकानदार अपने घरों से दुकानदारों को सामान दे रहे हैं और पास के एरिया के दुकानदार उनसे सामान लेकर जा रहे हैं। जहां रोड पर दुकान है समस्त बंद है, वहीं पर ये दुकानें अपने घरों से चला रहे हैं। अगर प्रशासन ने इन पर कार्रवाई नहीं की तो कोरोना महामारी बहुत ही भयानक रूप अख्तियार कर लेगी, क्योंकि कौन ऐसा पॉजिटिव इनके घर तक पहुंच जाए इनको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि इनको सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने से मतलब है। उसी का ये कारण है कि दुकानों को बंद करने के बाद ये अब घरों से दुकान चला रहे हैं। यहाँ बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, खैनी हर चीज़ मिल रही है। गुटखा को प्रतिबंधित कर दिया गया है, सिगरेट को भी प्रतिबंधित कर दिया गया है। उसके बावजूद भी इन दुकानों पर जो कि घरों से चल रही है उन पर धड़ल्ले से बिक रहा है। फुटेज इसलिए इन नहीं बन पाती क्योंकि घरों से देख रहे हैं। जैसे ही मीडियाकर्मी पहुंचते हैं या पुलिसकर्मी तो घर का गेट बंद कर लेते हैं। घरों का फ़ायदा ये उठाते हैं, क्योंकि घर में अगर आप वीडियो बनाओगे तो आरोप लगाया जाएगा कि हमारे घर में आकर के ये वीडियो बना रहे थे। पुलिस अंदर इन पर कार्रवाई करेगी तो ये आरोप लगाया जाएगा कि हम तो घर में बैठे थे, हमें घर से उठा लिया गया। इन दुकानदारों के ऊपर प्रशासन ड्रोन कैमरे से निगरानी कराए और कार्रवाई करे, अन्यथा बहुत ही भयानक स्थिति मंडी चौराहे पर कोरोना महामारी की हो सकती है। अब देखना यह है कि प्रशासन क्या कार्रवाई करता है।